Hello everyone, welcome to SuccessWithRaiAcademy. 9 सितंबर 2022 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली हेडिंग हम ले रहे हैं, गोगरा हॉट स्प्रिंग से भी सैनिक वापस बुलाए जाएंगे और ये निर्णय भारत और चीन ने लिया है। ये जो सारा विवाद है आपको पता होगा कि मई 2020 से लगातार चल रहा है, जब चीनी सैनिकों ने भारत के सीमा क्षेत्र में प्रवेश किया था और उसके बाद जब भारतीय सेना ने इसका विरोध किया, उसके बाद हाथापाई हुई और लाठी डंडों से ही लड़ाई हुई थी, लेकिन उसमें कुछ भारत के भी सैनिक शहीद हुए थे और चीन के भी सैनिक मारे गए थे। अब ये लाठी डंडे से लड़ाई इसलिए हुई थी क्योंकि जो एलएसी है उसके एक किलोमीटर दायरे से भी ज्यादा में आप हथियारों के साथ कोई भी गश्त नहीं कर सकते हैं। यह समझौता हुआ था भारत और चीन के बीच, उसी के तहत आज भी यह समझौता लागू है। आप जितने भी वीडियो देखेंगे यूट्यूब में या फिर कहीं पर भी, तो उसमें जो भी झलक दिखाई जाती है भारत और चीन के सैनिकों की, उसमें उनके पास गन नहीं होती है। और उसी में जो सोलहवें कमांडर स्तर की वार्ता हुई है, पंद्रह पंद्रह पंद्रहवीं जो वार्ता हुई थी उसमें भी कोई नतीजा नहीं निकला था, तो इसे सोलहवें स्तर के लिए बढ़ा दिया गया था। अब जब सोलहवें स्तर की बातचीत हुई है उसमें यह संयुक्त बयान जारी किया गया है बैठक के बाद कि गोगरा और हॉट स्प्रिंग से भी सैनिक वापस बुलाए जाएंगे। इस हॉट गोगरा और हॉट स्प्रिंग को हम मैप से समझते हैं। देखिए ये है मैप और इसमें आप देख रहे हैं ये जो क्षेत्र है ये पाकिस्तान का क्षेत्र है, ये अफगानिस्तान, और ये जो सीमा लगती है हमारी ये लगती है चाइना के साथ। और ये जो अक्साई चीन है, ये जो आप डार्क कलर में देख रहे हैं ये अक्साई चीन है, जो युद्ध में भारत और चीन का जो युद्ध हुआ था उसमें चीन ने हथियार लिया था, या फिर आप कह सकते हैं समझौते के तहत भारत ने इसे चीन को सौंप दिया था, तो उसे बोलते हैं अक्साई चीन। अब यहां पर है हॉट स्प्रिंग, आप देख रहे हैं, और यह है गलवन घाटी। गलवन घाटी में ही यहां पर चीनी सैनिक अंदर आ गए थे, जिसका विरोध भारतीय सैनिकों ने किया था और उसमें फिर कुछ सैनिक मारे गए थे। तो पूरा जो विवादित क्षेत्र है वो तीन क्षेत्र है, ये है पेंगोंग लेक, हॉट स्प्रिंग और गलवन घाटी या गलवन वैली। अब यहां पर इसे आप देखेंगे, अगर जब हम इसे दूसरे मैप में भी देखेंगे फिर कभी, तो उसमें आपको समझ में आएगा कि यहां पर फिंगर पॉइंट जो बोला जाता है, क्योंकि इस तरीके से यहां पर फिंगर बने होते हैं, इसलिए इसे फिंगर पॉइंट वन, फिंगर पॉइंट टू इस तरीके से बोला जाता है। तो आपने मैप से समझा कि ये विवाद सीमा है क्या, और ये है LAC, LAC line of actual control. चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं।
नेक्स्ट न्यूज है कि कर्तव्य पथ पर दिखेगा नए भारत का भविष्य। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्तव्य पथ का उद्घाटन कर दिया है। आपको पता होगा कि कर्तव्य पथ का नाम पहले राजपथ था। अब राजपथ से भी पहले इसे किंग वे बोला जाता था, किंग वे बोला जाता था और जनपथ को हम क्वींस वे बोलते थे, क्वींस वे बोलते थे। लेकिन फिर बाद में इसका नाम राजपथ और जनपथ कर दिया गया था। लेकिन सरकार ने एक इसमें टिप्पणी की कि राजपथ से ऐसा लगता है कि आप किसी राजा के पथ पर, किसी राजा का पथ है और आप उस पर नहीं जा सकते हैं, इसलिए इसको कर्तव्य पथ दिया गया, नाम दिया गया ताकि लोकतंत्र की भावना इसमें जीवित हो सके। और इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का भी अनावरण किया है, जो आप इस वीडियो में पिक में देख रहे हैं स्क्रीन पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसे ऐतिहासिक और अभूतपूर्व बताते हुए यह भी बोला कि आजादी के बाद कहीं ना कहीं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की उपलब्धियों को और उनको नजरअंदाज किया गया था। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। आर्थिक आधार पर आरक्षण मामले में विचारणीय प्रश्न तय। सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ परखेगी कि सरकार को आर्थिक आधार पर आरक्षण देने की शक्ति देने वाला कानून संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन करता है कि नहीं। सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की संविधान पीठ ने गुरुवार को विचार के लिए तीन कानूनी प्रश्न तय किए हैं। उनमें से एक प्रश्न यह भी है कि आर्थिक आधार पर आरक्षण का प्रावधान करने वाला 103वां संविधान संशोधन कानून क्या संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन करता है। इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ में 13 सितंबर से नियमित सुनवाई शुरू होगी। सुप्रीम कोर्ट ने में बहुत सी याचिकाएँ लंबित है जिसमें आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस को शिक्षण संस्थानों और नौकरियों में 10% आरक्षण देने के सरकार के फैसले को और ऐसे आरक्षण का प्रावधान करने वाले 103वें संविधान संशोधन कानून को चुनौती दी गई है। गुरुवार को chief justice U U Lalit, Dinesh Maheshwari, S Ravindra Bhat, Bela M Trivedi और जीबी पारडीवाला की पाँच सदस्यीय संविधान पीठ ने सुनवाई के लिए विचारणीय प्रश्न तय किए। पीठ ने विभिन्न पक्षकारों की ओर से कोर्ट के विचार के लिए प्रस्तावित सवालों को देखने के बाद कहा कि अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल द्वारा प्रस्तावित तीन सवालों में मोटे तौर पर सारा मामला कवर हो रहा है, जिस पर कोर्ट को विचार करना चाहिए। पीठ ने कहा कि वह अटॉर्नी जनरल द्वारा प्रस्तावित तीन प्रश्नों पर विचार करने और मामले की सुनवाई पहले से निर्धारित तिथि 13 सितंबर से शुरू होगी।
नेक्स्ट न्यूज है, ब्रिटेन पर 70 साल से तक राज करने वाली महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का छियानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ अलेक्जेंड्रा मैरी द्वितीय का गुरुवार को स्कॉटलैंड के बालमोरल कैसल में निधन हो गया। लंबे समय से अस्वस्थ चल रही थी। 6 फरवरी उन्नीस सौ बावन को ब्रिटिश साम्राज्य की शासक बनी महारानी एलिजाबेथ कुल 70 साल 211 दिन सिंहासन पर रही। वह दुनिया में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली शासन प्रमुख थी। ब्रिटेन के किंग जॉर्ज छठे और महारानी एलिजाबेथ की संतान एलिजाबेथ द्वितीय का विवाह उन्नीस सौ सैंतालीस में फिलिप माउंटबेटन के साथ हुआ था। फिलिप ग्रीस और डेनमार्क के प्रिंस थे। उनका निधन पिछले साल अप्रैल में हुआ था। महारानी एलिजाबेथ और प्रिंस फिलिप की चार संतानें हैं। सबसे बड़े बेटे प्रिंस चार्ल्स अब ब्रिटेन की राजगद्दी संभालेंगे। उनके दो भाई प्रिंस एंड्रू, प्रिंस एडवर्ड और बहन प्रिंसेस हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महारानी के निधन पर शोक जताते हुए उन्हें श्रद्धांजलि दी और कहा कि महारानी अपने पूरे कार्यकाल में प्रेरणा का स्रोत रही हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज है, मेरठ, गया, जम्मू सहित 33 शहरों में और जानलेवा हुई हवा। वायु प्रदूषण के खिलाफ छिड़ी मुहिम में एक और जहां देश एक और जहां देश के पिचानवे से ज्यादा शहरों में हवा की गुणवत्ता पहले बेहतर हुई, वहीं नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम में शामिल देश के करीब 33 ऐसे भी शहर हैं जहां वायु की गुणवत्ता पहले यानी वर्ष 2017 के मुकाबले खराब हुई है और जानलेवा हुई हवा वाले सबसे अधिक छह शहर अकेले मध्य प्रदेश में हैं, जिसमें भोपाल, इंदौर, जबलपुर, उज्जैन, देवास और सागर शामिल हैं। इसमें इसके साथ ही मेरठ, गया, जम्मू और वडोदरा जैसे शहरों में पीएम दस का स्तर पहले से बढ़ा हुआ है। नेक्स्ट न्यूज है कि पांचवी सबसे बड़ी आर्थिक आर्थिकी बनने से हर भारतीय गौरवान्वित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत अब विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। यह कोई साधारण उपलब्धि नहीं है। हर भारतीय खुद को गौरवान्वित महसूस कर रहा है। इस उपलब्धि ने हमें अमृत काल में और भी अधिक मेहनत करने और बड़े लक्ष्यों को प्राप्त करने का विश्वास दिलाया है। हमें यह जोश बरकरार रखना है। प्रधानमंत्री विभिन्न सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों और सूरत के ओलपाड में आयोजित चिकित्सा शिविर में उपस्थित लोगों को वर्चुअली संबोधित कर रहे थे। यहां इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं। मोदी ने गुजरात में स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे की प्रशंसा करते हुए कहा कि राज्य में इस मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल का मजबूत नेटवर्क है। दो दशक में मेडिकल कॉलेज 11 से बढ़कर 31 हो गए हैं। राजकोट में एम्स खुलने वाला है। उन्होंने कहा कि देश में लगभग 4 करोड़ लोग केंद्र की आयुष्मान योजना का लाभ उठा रहे हैं, जिसमें 30 लाख गुजरात से हैं।
टीबी मरीज को ले सकेंगे गोद। वर्ष 2025 तक भारत को टीबी मुक्त करना है, इसके लिए एक नया अभियान चल रहा है और जिसका शुभारंभ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू करेंगी। अभियान का नाम है प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान। इस अभियान के तहत टीबी मरीज को पर्याप्त पोषक भोजन उपलब्ध कराने के लिए जन भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी। स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारी के अनुसार टीबी के अधिकांश मरीज गरीब तबके से आते हैं और पोषक और भोजन के अभाव में उनकी बीमारी को ठीक होने में समय लगता है। सरकार इन मरीजों को पोषक भोजन के लिए हर महीने पाँच सौ रुपए की सहायता देती है, लेकिन इसे पर्याप्त नहीं माना जा रहा है। इसलिए नए अभियान में जन भागीदारी के माध्यम से टीबी के मरीजों को पोषक खाद्य पदार्थ सुनिश्चित करने का फैसला किया गया है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है, क्या है Q R S A M तकनीक? देखिए, स्वदेश में निर्मित कम दूरी की Q R A, Q R S A M missile में एक साथ कई लक्ष्यों को निशाना साधने की क्षमता है। त्वरित प्रक्रिया वाली मिसाइल के रूप में तैयार किया गया है। हर मौसम में ये कार्य करती है। लक्ष्य को पहचानने और उस पर निशाना साधने की क्षमता होती है। 25 से 30 किलोमीटर की दूरी तक सतह से हवा में प्रहार कर सकती है। 60 किलोमीटर दूर यानी कि चांदीपुर से अब्दुल कलाम द्वीप पर चौथी लॉन्चिंग कॉम्प्लेक्स है ये, जहां से अग्नि सीरीज की मिसाइलों का परीक्षण होता है। इसमें भारत ने गुरुवार को उड़ीसा के चांदीपुर तट पर सतह से हवा में मार करने वाली स्वदेशी quick reaction surface to air missile का छठा सफल परीक्षण किया है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ तथा भारतीय सेना ने मिलकर गुरुवार सुबह चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज में स्थित प्रक्षेपण परिसर से इसका सफल परीक्षण किया है। नेक्स्ट पेज है बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में पहली न्यूज है कि महंगाई कम करने में केंद्र के साथ राज्यों को भी निभानी होगी भूमिका। यह स्टेटमेंट दिया है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि महंगाई कम करने की जिम्मेदारी सिर्फ केंद्र के भरोसे नहीं छोड़ी जा सकती है और राज्यों को भी अपनी भूमिका निभानी होगी। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने महंगाई कम करने के उद्देश्य से दो बार वर्ष 2021 के नवंबर में और वर्ष 2022 के मई महीने में पेट्रोल और डीजल के उत्पाद शुल्क में कटौती की, ताकि कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों का कम से कम भार उपभोक्ताओं पर पड़े। हालांकि कई राज्यों ने पेट्रोल और डीजल पर अपने टैक्स में कोई कटौती नहीं की। खास बात यह है कि जिन राज्यों ने अपने टैक्स में कटौती नहीं की, उन राज्यों की महंगाई दर राष्ट्रीय दर से अधिक है। सीतारमण ने कहा कि जीएसटी लागू होने, टोल टैक्स को खत्म करने और एक राज्य से दूसरे राज्य में बिना किसी रोक टोक के वस्तुओं की आवाजाही की इजाजत के बावजूद राज्यों की महंगाई दर अलग-अलग होती है। गत जुलाई माह की खुदरा महंगाई दर छह दशमलव इकहत्तर प्रतिशत दर्ज की गई थी, जबकि इस अवधि में कई राज्यों की महंगाई दर आठ प्रतिशत से ऊपर रही। उन्होंने कहा कि जिन राज्यों में महँगाई कम करने के लिए पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए, वहाँ के लोगों को महँगाई ज़्यादा सता रही है। नेक्स्ट न्यूज है कि मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव से बढ़ेगी जैविक खेती। केंद्रीय गृह व सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कृषि क्षेत्र में सहकारिता की मजबूती का उल्लेख करते हुए कहा कि जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए जैविक उत्पादों की मार्केटिंग और सर्टिफिकेशन के लिए मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बनाए जाएँगे। शाह गुरुवार को सहकारिता मंत्रियों के दो दिवसीय सम्मे, राष्ट्रीय सम्मेलन में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि जल्द ही चार पाँच बड़े सहकारी संस्थानों को मिलाकर राष्ट्रीय स्तर पर बीज की गुणवत्ता बढ़ाने और पुराने बीजों को संरक्षित करने को एक मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव का गठन किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मंशा के अनुरूप ऑर्गेनिक खेती को प्रोत्साहित किया जाएगा। प्राकृतिक खेती खेती समय की ज़रूरत है, जिसके माध्यम से किसानों की आमदनी को बढ़ाया जा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऑर्गेनिक उत्पादों की बढ़ती मांगों को पूरा करने के लिए इसकी खेती को आगे बढ़ाया, आगे बढ़ाना होगा। इसके लिए हमारे यहाँ सर्टिफिकेशन की व्यवस्था नहीं है। इसकी मार्केटिंग और एक्सपर्ट के लिए सहकारी संस्था अमूल की अगुवाई में एक अलग मल्टी कोऑपरेटिव का गठन किया जा रहा है। नेक्स्ट पेज है इंटरनेशनल पेज। इंटरनेशनल पेज में पहली न्यूज है कि भारत और जापान रक्षा सहयोग बढ़ाने पर सहमत, पहला वायुसेना युद्धाभ्यास करेंगे। भारत और जापान ने गुरुवार को सुरक्षा एवं रक्षा सहयोग और बढ़ाने पर सहमति व्यक्त की है, जिसमें पहला वायुसेना युद्धाभ्यास शामिल है। हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की आक्रामकता के बीच दोनों देशों ने ऐसे नियम आधारित वैश्विक व्यवस्था के लिए प्रतिबद्धता को दोहराया है, जो सभी देशों की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करती हो। भारत जापान की दूसरी टू प्लस टू वार्ता में हिस्सा लेते हुए विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत और जापान नियम आधारित व्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए प्रतिबद्ध हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों एवं मानकों का सम्मान करती हो और साझा वैश्विक संसाधनों की रक्षा करती हो। बैठक के बाद संयुक्त बयान में दोनों देशों के विदेश एवं रक्षा मंत्रियों ने इस बात पर जोर दिया कि सभी देश विवादों का समाधान धमकी, बल प्रयोग या एक तरफा रूप से यथास्थिति को बढ़ावा या बदलने की कोशिश किए बिना अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के मुताबिक करें। अब ये जान लेते हैं कि कौन-कौन से युद्धाभ्यास किस देश के साथ होते हैं। देखिए, भारत और अमेरिका के बीच टाइगर ट्रम्फ व्रज वज्र प्रहार युद्धाभ्यास 2022, तीन युद्धाभ्यास हुए हैं। उसके बाद भारत और फ्रांस के बीच तीन होते हैं, गरुड़ युद्धाभ्यास, वरुण युद्धाभ्यास और शक्ति युद्धाभ्यास। वहीं पर भारत और रूस के बीच इंद्र युद्धाभ्यास, इंदिरा युद्धाभ्यास, अविंद्रा या फिर एविंद्रा युद्धाभ्यास होता है। ये आप जरूर नोट करिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारत और ब्रिटेन के बीच इंद्रधनुष युद्धाभ्यास, अजय वॉरियन युद्धाभ्यास, कोंकण युद्धाभ्यास होता है। वहीं भारत और बांग्लादेश के बीच संप्रति युद्धाभ्यास, बोंगो सागर युद्धाभ्यास, दो युद्धाभ्यास होते हैं और वही जापान के साथ तीन युद्धाभ्यास होते हैं। धर्म गार्जियन, सैन्य मैत्री युद्धाभ्यास, जी मैक्स युद्धाभ्यास। अब इसमें वायुसेना युद्धाभ्यास भी ऐड किया जा रहा है। नेक्स्ट न्यूज है, ब्रिटिश पीएम ने ऊर्जा बिल को समिति सीमित करने के लिए दो वर्षीय योजना पेश की है। वादे के मुताबिक ब्रिटेन की जो नई प्रधानमंत्री हैं लीज ट्रस ने सत्ता संभालने संभालते ही अपनी बड़ी घोषणा में लोगों को बड़ी राहत दी है। उन्होंने घरेलू ऊर्जा बिल को सीमित करने के लिए दो वर्षीय योजना पेश की है। एक अक्टूबर से लागू होने वाली इस योजना के तहत अब एक घर को एक साल में ऊर्जा बिल पर 2500 पाउंड से ज्यादा खर्च नहीं करना होगा। प्रधानमंत्री का पद संभालने के तीसरे दिन गुरुवार को इस योजना की घोषणा करते हुए ट्रस ने कहा कि इससे हर परिवार को साल में ऊर्जा खर्च पर कम से कम 1000 पाउंड की बचत होगी। रूस यूक्रेन युद्ध के चलते ब्रिटेन में ऊर्जा की कीमतें आसमान छू रही हैं। मौजूदा आंकड़ों के अनुसार अभी एक घर को साल में ऊर्जा बिल का 1971 पाउंड खर्च करना पड़ रहा है। नेक्स्ट है, खाद्यान्न निर्यात समझौते पर संकट के बादल। तुर्की राष्ट्रपति तैयब अर्दोगन ने कहा है कि संयुक्त राष्ट्र की अगुवाई में हुए खाद्यान्न आपूर्ति समझौते के तहत रूस के खाद्यान्न का भी सही तरीके से निर्यात होना चाहिए। उन्होंने इस बाबत रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की शिकायत को उचित माना है। बुधवार को पुतिन ने काला सागर के रास्ते यूक्रेन के खाद्यान्न निर्यात के समझौते की समीक्षा करने के संकेत दिए थे। विश्व में खाद्यान्न की तेजी से हो रही कमी को दूर करने के लिए संयुक्त राष्ट्र की अगुवाई में जुलाई में रूस, यूक्रेन और तुर्की के बीच समझौता हुआ था। इस समझौते के तहत रूस ने फरवरी में यूक्रेन युद्ध शुरू होने से पहले की गई काला सागर की नाकेबंदी को खत्म किया था। इसके बाद काला सागर से यूक्रेन के मालवाही जहाजों का आवागमन शुरू हुआ था। इन जहाजों की सुरक्षा की गारंटी रूस और यूक्रेन के मित्र देशों तुर्की ने ली थी। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। ट्रंप का फैसला पलट एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान के लिए पाक को 45 करोड़ डॉलर देगा अमेरिका। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन प्रशासन ने पूर्ववर्ती ट्रंप प्रशासन के फैसले को पलटते हुए पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन लड़ाकू जेट विमान के बेड़े के रखरखाव के लिए 45 करोड़ डॉलर की सहायता देने की मंजूरी दी है। अमेरिकी विदेश विभाग ने कहा है कि इस वित्तीय सहायता से रक्षा क्षेत्र में पाकिस्तान को अपनी वर्तमान जरूरत को पूरा करने में मदद मिलेगी। विदेश विभाग के प्रवक्ता ने कहा कि पाकिस्तान आतंकवाद के खिलाफ लड़ने में अमेरिका का पुराना और एक अहम साझेदार है। लंबे समय से चली आ रही नीति के तहत अमेरिका द्वारा अपने स्वदेशी उपकरणों के रखरखाव के लिए सहायता दी जा रही है। पेंटागन ने कहा कि यह सहायता अमेरिका की विदेश नीति और उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा के उद्देश्यों का समर्थन करती है।
चलिए, तो ये आज का 9 सितंबर 2022 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।